आज हम जानेंगे Jain आगम शास्त्रों के अनुसार या Jain dharm के अनुसार मरण के कितने प्रकार हैं और वे कौन-कौन से हैं। तो Jain dharm के अनुसार मरण के सत्रह प्रकार हैं। तो जानते हैं उन सत्रह प्रकारों के बारे में। पहला प्रकार है आवीची मरण, यानी आयुष्य कर्म के दलिक प्रति समय उदय में आकर नष्ट होते रहते हैं। आयुष्य कर्मों के परमाणुओं का झड़ना ही मरण है। प्रति समय के इस मरण को आवीची मरण कहते हैं। दूसरा प्रकार है अवधि मरण, यानी कोई जीव वर्तमान भव के देह को भोगता हुआ आगामी भव में भी उसी आयुष्य को बांधकर मरता है और पुनः उसी भव के आयुष्य को बांधता है, तो उसके मरण को अवधि मरण कहते हैं। तीसरा है आत्यंतिक मरण, यानी जो जीव नरक आदि के वर्तमान आयु दलिकों को भोग कर मरेगा और भविष्य में उस आयुष्य का भोग कर नहीं मरेगा, ऐसे जीव के वर्तमान भव के मरण को आत्यंतिक मरण कहते हैं। चौथा है वलन मरण, यानी संयम, व्रत, नियम आदि धारण किए हुए धर्म से च्युत होकर अव्रत दशा में मरने वाले जीव के मरण को वलन मरण कहते हैं। पांचवा है वशार्थ मरण, यानी इंद्रियों के विषय के वश में होकर उनसे पीड़ित होकर मरने वाले जीव के मरण को वशार्थ मरण कहते हैं। छठा है अंतःशल्य मरण, यानी मन के भीतर किसी शल्य को रखकर मरने वाले जीव के मरण को अंतःशल्य मरण कहते हैं। सातवां है तद्भव मरण, यानी जो जीव वर्तमान में जिस आयु को भोग रहा है उसी भव के आयु को बांधकर यदि मरता है तो ऐसे मरण को तद्भव मरण कहते हैं। ये मरण देव नारकों को नहीं होता है, मनुष्य और तिर्यंचों को ही होता है। आठवां मरण है बाल मरण, यानी आगम की भाषा में मिथ्या दृष्टि जीव को बाल कहा जाता है और मिथ्या दृष्टि असंयमी जीवों के मरण को बाल मरण कहते हैं। नौवां है पंडित मरण, यानी संयमी या सम्यक दृष्टि जीव के मरण को पंडित मरण कहते हैं। दसवां है बाल पंडित मरण, यानी पांचवें गुणस्थान में रहे हुए श्रावक या व्रती मनुष्य और तिर्यंच के मरण को बाल पंडित मरण कहते हैं। ग्यारहवां है छद्मस्थ मरण, यानी केवल ज्ञान उत्पन्न होने के पूर्व जीव छद्मस्थ कहलाता है और उसके मरण को छद्मस्थ मरण कहते हैं।
बारहवां है केवली मरण, यानी केवल ज्ञानी के मरण को केवली मरण कहते हैं। तेरहवां है वैहायस मरण, यानी गले में फांसी लगाकर किसी वृक्ष आदि से लटक कर जो मृत्यु होती है उसे वैहायस मरण कहते हैं। चौदहवां है गिद्ध पृष्ठ मरण, यानी गिद्ध, चील आदि पक्षियों के द्वारा जिसका मांस नोच नोच कर खाया जा रहा हो, ऐसे जीव के मरण को गिद्ध पृष्ठ मरण कहते हैं। पंद्रहवा है भक्त प्रत्याख्यान मरण, यानी उपसर्ग के आने पर, दुष्काल के पड़ने पर या बुढ़ापा के कारण देह या शरीर जर्जरित हो जाने पर स्वेच्छा से जीवन भर के लिए चारों प्रकार के आहार का त्याग करने से जो मरण होता है उसे भक्त प्रत्याख्यान मरण कहते हैं। सोलवा है इंगिनी मरण, यानी जो भक्त प्रत्याख्यानी दूसरों के द्वारा की जाने वाली वैयावृत्य का त्याग कर देता है उसे इंगिनी मरण कहते हैं। सत्रहवां है पादोपगमन मरण, यानी यावत जीवन के लिए भक्त पान का परित्याग करके, यानी भोजन पानी का त्याग करके जो किसी की भी सेवा न लेकर कायोत्सर्ग, पद्मासन या पर्यंक आसन आदि में रहकर जीवन के अंत समय तक जो वृक्ष की भांति रहते हैं और कैसी भी प्रतिकूल परिस्थिति में शरीर संबंधी कुछ भी प्रवृत्ति नहीं करते हैं, उनके मरण को पादोपगमन मरण कहते हैं। तो ये थी संक्षिप्त जानकारी। इन सत्रह प्रकार के मरण में से आपको कौन सा मरण सबसे अच्छा लगा कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।